जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि साल 2022 में रक्षाबंधन का त्यौहार कब मनाया जाएगा, 11 अगस्त को या 12 अगस्त को। भद्रा का समय क्या होगा, राखी बांधने का शुभ समय क्या होगा। साल 2022 में रक्षाबंधन से जुड़ी हम संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। पंचांग के अनुसार हर साल श्रावण माह की पूर्णिमा तिथि को रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है। इसे श्रावण पूर्णिमा या राखी पूर्णिमा भी कहते हैं। यह पर्व भाई बहन के प्रेम का प्रतीक है। इस दिन बहनें अपने भाइयों की कलाई पर राखी, रक्षा सूत्र या मौली बांधकर उनकी लंबी आयु और सुख समृद्धि की कामना करती है। तो वहीं भाई भी अपनी बहनों को उनकी रक्षा का वचन देने के साथ ही उन्हें कुछ न कुछ उपहार भेंट स्वरूप अवश्य देते हैं। चलिए जानते हैं साल 2022 में रक्षाबंधन का त्यौहार कब है। आपको बता दें कि साल 2022 में पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ 11 अगस्त 2022 को सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट पे हो जाएगी। वहीं पूर्णिमा तिथि का समापन 12 अगस्त 2022 को सुबह सात बजकर पाँच मिनट पे हो जाएगी। बात करें राखी बांधने के शुभ मुहूर्त की और रक्षाबंधन कब मनाया जाएगा, तो आपको बता दें कि रक्षाबंधन का त्यौहार साल 2022 में 11 अगस्त को मनाया जाएगा। वहीं राखी बांधने की मुहूर्त की बात करें तो मुहूर्त के बारे में बताया गया है कि यदि पूर्णिमा के दौरान अपराह्न काल में भद्रा हो तो रक्षाबंधन नहीं मनाना चाहिए। ऐसे में यदि पूर्णिमा अगले दिन के शुरुआती तीन मुहूर्तों में हो तो पर्व के सारे विधि विधान अगले दिन के अपराह्न काल में करने चाहिए। लेकिन यदि पूर्णिमा अगले दिन के शुरुआती तीन मुहूर्त में न हो तो रक्षाबंधन को पहले ही दिन भद्रा के बाद प्रदोष काल के उत्तरार्ध में मना सकते हैं। आपको बता दें कि साल 2022 में रक्षाबंधन के दिन भद्रा का समय 11 अगस्त को सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट से रात्रि आठ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। पूरे दिन भद्रा रहेगा। ऐसे में आपको रक्षाबंधन का त्यौहार यानी राखी बांधने का शुभ मुहूर्त प्रदोष काल में बन रहा है, तो प्रदोष काल में राखी बांधने का शुभ मुहूर्त होगा रात्रि आठ बजकर इक्यावन मिनट से रात्रि नौ बजकर तेरह मिनट तक का। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.